तो बच्चो अब हमने अध्याय आठ पढ़ना शुरू कर दिया था पिछले भाग में हमने शरीर में गती से सम्मंदित विभिन संधियों की बात की थी और आज इस दूसरे भाग में हम मानव कंकाल के बारे में कुछ महत्पूर्ण चीजों को समझेंगे तो चलिए शुरू क देखिए बच्चो ये मानव कंकाल का चित्र है आप इसे आसानी से समझ सकते हैं कि हमारे शरीर में जो उपर मासपेशियां और वसा हैं उसके अंदर इस प्रकार का धाचा है इस प्रकार का कंकाल है समझते हैं इस कंकाल के बारे में हमारे शरीर की सभी अस्थियां शरीर को एक सुन्दर आकरती प्रदान करने के लिए एक धाचे का निर्मान करती हैं और इस धाचे को ही हम कंकाल कहते हैं साधारन बात है बच्चों कि विभिन अस्थियां जो हैं एक विशेश रूप से जुड़ी हुई हैं और एक आकरती का निर्मान करती हैं इसी आकरती को हम कंकाल कहते हैं यदि एक्सरे चित्र का उपयोग किया जाए तो इन एक्सरे चित्रों से हमें शरीर की सभी कठोर चल सकता है अपने अपने परिवार में या कहीं और सुना होगा एक्सरे चित्र के बारे में जब किसी वेक्ति को किसी दुरगटना के कारण चोट आती है तो अक्सर उसके कितनी चोट आई है यह पता लगाने के लिए उसे शरीर के जो दुरगटना ग्रस्त हिस्से हैं जो पूरा हिस्सा है यह अनेक छोटी चोटी अस्थियों से बना होता है यानि हमारी कलाई कई छोटी छोटी अस्थियों से मिलकर बनी होती है और इन अस्थियों को क्या कहते हैं बच्चो कारपेल कहते हैं आप इस प्रकार से देख सकते हैं कि हमारा जो ये पूरा हिस्सा है ये कलाई के आगे वाला ये जो संपूर्ण हिस्सा है यहाँ पर इस प्रकार से छोटी-छोटी हड़ियां या अस्थियां मिलकर के इस पूरे हिस्से का निर्मान करती हैं आगे चलते हैं बच्चों इसके अलावा हमें बात करनी है एक महत्वून भाग की हमारे जो शरीर का जो एक मुख्य वाग है जिसे पसली पिंजर कहा जाता है आप यदि एक सामा निगतिविधी करें तो आप बहुत असानी से पसली पिंजर को समझ जाएंगे आप अपने शरीर के ये वाले जो हिस्सें हैं इन हिस्सों पर इस प्रकार से थोड़ा सा गहराई से दबा करके देखें तो आपको कुछ कठोर सा बहसूस होगा प्रतीत होगा अब दोनों हिस्सों में इस तरीके से चू करके देख सकते हैं बच्चों तो हमारी पसलियां वास्तों में ये जो हिस्सा है वो किस से बना होता है पसलियों से बना होता है हमारी पसलियां विशेश रूप से मुरी होती हैं वे वक्ष की अस्थी और मेरू दंड से जुड़ कर एक बक्से की सरचना करती हैं तो वक्ष में जो अस्थियां है और बीच में जो मेरुदंड है इनसे मिलकर हमारी पस्लियां एक विशेश सरचना जो हमें यहां दिखाई दे रही है इस प्रकार की सरचना करती है और यह सरचना जो है यह शंकूरूपी जो बक्से का निर्मा इस बक्से को ही क्या कहते हैं बच्चो पसली पिंजर कहते हैं तो यह सरचना हम सब ही के अंदर पाई जाती है यह हमारे कंकाल का एक महत्पूनिसा होती है वक्ष के दोनों तरफ बारा पसलियां होती है आप ध्यान रखें कि इधर भी बारा पसलियां होती है और इधर भी बा बाएं और बाएं दोनों भाग में बारा बारा पसलियां पाई जाती हैं। अन्य कई हिस्से भी इस पसली पिंजर के अंदर सुरक्षित रह पाते हैं। प्रकार अच्छे से छूते हुए लेकर जाना हैं। तब आपको जो अनुभव होगा, जो सरचना आपको महसूस होगी, वो सरचना ही क्या कहलाती हैं। जो मेरूदंड कहलाती हैं। तो कुछ इस प्रकार की सरचना होती हैं। आप यहां देख पा रहे हैं। यह गर्दन से शुरू होती हैं। और पीट से बिल्कुल नीचे वाले हिस्से तक यह हैं जाती है। यह जो मेरूदंड हैं, यह अनेक छोटी-छोटी अस्थियों से बना होता हैं। और इन अस्थियों को कशे रुका कहा जाता है और वास्तों में हमारे मेरुदंड में कुल 33 कशे रुकाएं होती हैं तो बहुत ही अच्छी बात है यह याद रखने के लिए कि हमारा यह जो मेरुदंड है वो कुल 33 कशे रुकाओं से मिलकर बनता है पसली पिंजर भी वक्ष छेत्र की इन अस्थियों से जुड़ा होता है तो आप ध्यान रखेंगे कि पसली पिंजर यहाँ पर ही जुड़ा हुआ रहता है आगे चलते हैं बच्चों इसके बात जो हमें बात करनी है वहाँ फिर आपको एक गतिविधी करानी होगी उसके द्वारा आप असानी से इस बात को समझ सकते हैं करना क्या है कि अपने मित्र को खड़े होकर हाथों से किसी दिवार को धक्का लगाने के लिए कहिए आप अपने मित्र को देखिए और उसे क्या कहिए कि वो किसी दिवार पर अच्छे से धक्का लगाए ठीक है उस पर धक्का लगाने की दोरान बहुत अराम से जोर लगाना है ताकत लगानी है अब उससे कहिए कि वह अपने हाथों से दिवार पर धक्का लगाने का प्रयास करें और ऐसा करने के दोरान जब आपका मित्र ऐसा क कर रहा होगा उस दोरान आपको उसके कंधों के समीप दो उभरी हुई अस्थियां दिखाई देंगी यहां में आप देख पा रहे हैं ये जो अस्थी है ये क्या कहलाती है कंधों की अस्थी कहलाती है और ऐसी सरचना आपको दोनों कंधों की तरफ दिखाई दे जाएगी इसके बाद हमें बात करनी है श्रोणी अस्थियों की जो चित्र में दिखाई गई सरचना है इसे क्या कहते हैं श्रोणी अस्थियां कहते हैं ये बॉक्स के समान ऐसी सरचना बनाती है जो आमाशे के नीचे पाए जाने वाले विभिन अंगों की रक्षा करता है आपका पेट या आमाशे उसके नीचे भी शरीर के कुछ अंग पाए जाते हैं और उन अंगों की रक्षा कौन करता है ये ज कूले वाला हिस्सा हैं आप जहां से बैठते हैं किसी भी स्थान पर बैठने के लिए आप अपने कूलों का उपयोग करते हैं तो ये श्रोने अस्थियां वास्तव में कूलों वाला हिस्सा ही होती हैं तो बच्चों आज की कक्षा हमारी यही समाप्त होती हैं आज की कक्षा म आपने मानव कंकाल के बारे में जाना उस कंकाल के अलावा आपने पसली पिंजर क्या है ये समझा मेरू दंड क्या होता है इस बारे में भी हमने जाना कंधे की अस्थियां कैसी होती है ये भी हमने समझा और साथी साथ हमने श्रोणी अस्थियों की बात की तो आज की कक्षा क के लिए इतना ही मिलेंगे अगली कक्षा में वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवार